Bihar के राज्यपाल फागू चौहान इन दिनों दिल्ली में हैं और दिल्ली में ये दौरा ऑफिशियल बताया जा रहा है। बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा बुलावा आया था और उन्हीं से मिलने वो दिल्ली गए हैं। हालांकि जब वो दिल्ली गए तो चर्चा तेज हो गई कि Bihar में राष्ट्रपति शासन लगेगा, तमाम तरह की अफवाहें, तमाम तरह की बातें जुड़ी हुई और Bihar की सियासत से फागू चौहान से जुड़ी हुई बातें सामने आने लगी। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात से पहले फागू चौहान ने बयान देने से इनकार किया है, लेकिन अब फागू चौहान का बयान निकलकर सामने आ गया है। जी हां, फागू चौहान प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात कर निकले हैं। पीएमएम, पीएमओ में हुई मुलाकात के बाद Bihar की सियासत और राजनीति पर भी फागू चौहान ने बड़ा बयान दिया है। देश की राजधानी में दिल्ली के जो सबसे बड़ी, यूं कहें तो देश की सबसे बड़ी जो पोस्ट है राष्ट्रपति, और उसके बाद जब प्रधानमंत्री का नंबर आता है तो Bihar के राज्यपाल से प्रधानमंत्री का मुलाकात करना कहीं ना कहीं सियासी संकेत दे रहा है। Bihar के राज्यपाल फागू चौहान ने पीएम से मुलाकात के बाद बताए हैं Bihar पर और साथ ही बताया है कि क्या कुछ बातें हुई है। पीएम से लगभग आधे घंटे मुलाकात हुई है, बातचीत हुई है। इस दरमियान Bihar में जातीय जनगणना सहित तमाम जो हलचल है, सियासी उठापटक है, सभी पर बातचीत हुई होगी। लेकिन फागू चौहान से जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि Bihar की सियासी घटनाक्रम पर उन्हें पता नहीं है। राज्यपाल ने मीडिया के सवाल से बचते हुए नजर आए हैं। आपको बता दें, Bihar में जातीय जनगणना पर जहां 1 जून को सर्वदलीय बैठक बुलाई गई है, जिसे सीएम नीतीश कुमार और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव शिरकत करेंगे, वहीं बीजेपी की भागीदारी पर फिलहाल सस्पेंस बना हुआ है। बीजेपी के बड़े नेताओं ने इस मसले पर चुप्पी साध ली है और Bihar बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष ने इस मामले पर बोलने से इनकार किया है। दूसरी तरफ रेणु देवी ने साफ किया है कि हम लोगों ने कमेटी को सब कुछ सौंप दिया है और अब जो फैसला होगा वो कमेटी करेगी। लेकिन फागू चौहान मुलाकात के बाद बयान देने से बचते हुए नजर आए हैं। ये संकेत है कहीं ना कहीं Bihar को लेकर कि राज्यपाल बदले जाएं या Bihar में कोई सियासी तूफान के ये संकेत हैं। प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात के बाद जो तमाम चर्चाएं चल रही हैं, किसी पर विराम लगाना अभी कहीं ना कहीं जल्दीबाजी होगी। देखना यह होगा आने वाले दिनों में Bihar की सियासत कैसे बदलती है और फागू चौहान Bihar आते हैं, क्या कुछ खबरें निकलकर सामने आती हैं।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।